मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सब सही होंगे और आगे भी अच्छे रहेंगे। और आज का टॉपिक है 2020 की सभी परीक्षाओं में पूछी गई करंट अफेयर, यानी कि 2020 में जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं उससे सभी का हम करंट अफेयर आज से सीरीज चालू कर रहे हैं। और टॉप कितना, टोटल 500 क्वेश्चन का सीरीज चालू होगा और ये पार्ट वन है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखेंगे। जो भी एग्जाम हुआ है सबका हम आज पार्ट वन चालू किए हैं, यानी कि 500 क्वेश्चन पूरा होगा। और ntpc के एग्जाम आपका निकल गया है, एग्जाम डेट निकल गया है, ग्रुप डी के एग्जाम डेट निकल गया है, यानी कि और बाकी सब जो भी पेंडिंग एग्जाम था सबका एग्जाम डेट निकल रहा है और एडमिट कार्ड भी लोड हो रहा है। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और एक कमेंट और लाइक, और जो नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। जैसे क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवास आउटलुक में चौवालीसवें संस्करण में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? चौथा, पहला, तीसरा या दूसरा? अगर इस क्वेश्चन का जवाब अगर आपको मालूम होगा तो प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर इसका आंसर करेंगे। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं, आज का क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, नीति आयोग द्वारा किसके साथ मिलकर भारत में पहली frontier technology cloud innovation centre का शुभारंभ किया गया है? बताइए। नीति आयोग द्वारा किसके साथ मिलकर भारत में पहली frontier technology cloud innovation centre का शुभारंभ किया गया है? कहाँ किया गया है? डीआरडीओ, इसरो, एडब्ल्यूएस या नासा? किसके साथ किया गया है? क्या frontier technology cloud innovation centre किसके साथ किया गया है? इसका क्या आंसर होगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एडब्ल्यूएस, यानी कि एडब्ल्यूएस के साथ frontier technology cloud innovation centre का शुभारंभ किया गया है। अब यहाँ बात आया है एडब्ल्यूएस, एडब्ल्यूएस तो ये क्या है इसके बारे में हम जानेंगे, और frontier technology cloud innovation centre क्या है इसके भी बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। देख लीजिए पहले डिटेल इसका, पहले आप लोग देख लीजिए क्या दिया हुआ है। उन्नीस अक्टूबर 2020 को नीति आयोग एवं अमेजन वेब सर्विसेज यानी कि एडब्ल्यूएस ने भारत में frontier technology cloud innovation centre का शुभारंभ किया है। यह सेंटर भारत में डिजिटल नवाचार के माध्यम से कृषि तथा स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्रों में सामाजिक चुनौतियों से निपटने के समाधान देगा। सेंटर के संबंध में एडब्ल्यूएस के अंतर्राष्ट्रीय बिक्री क्षेत्र के उपाध्यक्ष मैक्स पीटरसन ने जानकारी साझा की। उन्होंने बताया कि इस केंद्र को स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य देश के सभी साझा हित वाले समुदायों को जोड़ना है। तो ये इसका डिटेल हो गया। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिटेल है, यानी कि यहाँ से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर फिक्स है पूछा जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कि ntpc का एग्जाम डेट आपका निकल गया है और ग्रुप डी का भी एग्जाम डेट निकल गया है, तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखेंगे। जो नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे।
और एक कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, फैला देना है इसको कि हाँ यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर पक्का पूछा जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। भारत के किस केंद्रीय मंत्री ने असम में देश के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रखी है? बताइए। क्वेश्चन देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके ntpc ग्रुप डी के एग्जाम से बहुत ही मस्त ही क्वेश्चन है, बहुत टॉप क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि भारत के किस केंद्रीय मंत्री ने असम में देश के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रखी है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह, नितिन गडकरी, स्मृति ईरानी या निर्मला सीतारमन? बताइए कौन सा आंसर राइट सही होगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Nitin Gadkari, यानी कि केंद्रीय मंत्री। यहाँ से एक क्वेश्चन हो गया कि केंद्रीय मंत्री अभी फिलहाल में कौन है? कौन है? नितिन गडकरी जी हैं। केंद्रीय मंत्री कौन है? नितिन गडकरी है। नितिन गडकरी जी ने मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का आधारशिला रखी है। अब इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे कि मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क आखिर में कहाँ है, कहाँ के आधारशिला रखा गया है, यानी कि इसमें क्या है, इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। तो यहाँ दिया हुआ है, देख लीजिए, 20 अक्टूबर 2020 को भारत के सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने देश के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की असम में आधारशिला रखी है। कहाँ? असम में। यहाँ से क्वेश्चन पक्का, यानी कि कहाँ? तो असम में रखी है। उनके द्वारा यह आधारशिला वर्चुअल माध्यम में रखी गई है। इस दौरान राज्य के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल, यहाँ से क्वेश्चन हो गया, असम के मुख्यमंत्री कौन है? तो सर्बानंद सोनोवाल है। और भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र के विकास मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह भी मौजूद थे। ठीक, आगे देखते हैं, पार्क का निर्माण भारत माला परियोजना, पार्क का निर्माण भारत माला परियोजना के अंतर्गत किया जाएगा। परियोजना के प्रथम चरण में कुल छह सौ चौरानवे करोड़ राशि की लागत आएगी। इस राशि को राष्ट्रीय राजमार्ग और अवसंरचना विकास निगम लिमिटेड द्वारा प्रदान किया जाएगा। यहाँ से देख लीजिए कितना अच्छा टॉपिक है और यहाँ से कितने क्वेश्चन बनते हैं, ये सभी आप जरूर एक बार देख लेंगे। अगला क्वेश्चन पर हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। उन्नीस अक्टूबर 2020 को उन्नीस अक्टूबर 2020 को भारत तथा ओमान के मध्य ज्वाइंट कमीशन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? क्वेश्चन है, 19 अक्टूबर 2020 को भारत तथा ओमान के मध्य ज्वाइंट कमीशन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? नौवां, आठवां, सातवां या पांचवा? कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? ज्वाइंट कमीशन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा? नौवां संस्करण आयोजित किया गया है। किसके किसके साथ? भारत और ओमान के मध्य। अब भारत और ओमान के मध्य कौन सा ज्वाइंट कमीशन, इसके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। देख लीजिए यहाँ दिया हुआ है, 19 अक्टूबर 2020 को भारत तथा ओमान के मध्य वर्चुअल माध्यम में नौवीं ज्वाइंट कमीशन का बैठक का आयोजन किया गया है। भारत का वाणिज्य और उद्योग मंत्री श्री हरदीप सिंह पुरी, यहाँ से क्वेश्चन आ गया, भारत के उद्योग मंत्री हरदीप सिंह पुरी हैं। और ओमान के वाणिज्य मंत्री कौन है और उद्योग मंत्री निवेश मंत्री श्री कैस बिन मोहम्मद अल उसेफ ने साझा के रूप में अध्यक्षता की। बैठक के दौरान दोनों पक्षों के मध्य व्यापार निवेश संबंधी मुद्दों पर चर्चा की गई है। इस दौरान दोनों पक्षों ने आपस में द्विपक्षीय व्यापार का विस्तारित करने की सहमति व्यक्त की है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, अंतर्राष्ट्रीय प्रवास आउटलुक के चौवालीसवें संस्करण में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? चौथा, पहला, तीसरा या दूसरा? बताइए कौन सा स्थान भारत का प्राप्त हुआ है? कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। किसका? अंतर्राष्ट्रीय प्रवास आउटलुक के चौवालीसवें संस्करण में भारत का दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। अब अंतर्राष्ट्रीय प्रवास आउटलुक आया है तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। यहाँ दिया हुआ है, देख लीजिए, उन्नीस अक्टूबर 2020 को आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन के महासचिव जोस एंजल ग्रीगा ग्रिया द्वारा अंतर्राष्ट्रीय प्रवास आउटलुक का चौवालीसवें संस्करण जारी किया गया है। सूची में भारत ने दूसरा स्थान प्राप्त किया, वहीं चीन इस सूची में पहले स्थान पर है। भारत से ओसीडी देशों में प्रवास प्रतिशत कुल दस प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई। इसके साथ ही प्रवास संख्या की कुल तीन दशमलव तीन लाख हो गई है। यह ओसीडी देश में कुल प्रवास पाँच प्रतिशत है। ये बहुत ही डिटेल है, यानी कि यहाँ से क्वेश्चन जरूर फिक्स है, इसलिए आप इस वीडियो को एक बार पूरा देखेंगे और और जो नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। चलिए तो अगला पॉइंट पाते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, केंद्र सरकार द्वारा लाए गए तीन नए कृषि कानून को निष्प्रभावी करने वाले देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। केंद्र सरकार द्वारा लाए गए तीन नए कृषि कानूनों को निष्प्रभावी करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? पंजाब, हरियाणा, राजस्थान या केरल? कौन सा राज्य बन गया है? कौन सा राज्य बन गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, पंजाब बन गया है। कौन सा राज्य? पंजाब बन गया है। लेकिन अब जानते हैं केंद्र सरकार द्वारा तीन नए कृषि लाया गया है, तो ये तीन नए कृषि कौन कौन है ये हम देखेंगे। देख लीजिए यहाँ दिया हुआ है कौन कौन है। तो बीस अक्टूबर 2020 को पंजाब के विधानसभा में केंद्र सरकार द्वारा लाए गए तीन नए कृषि कानूनों को निष्प्रभाव करते हुए बिल पास कर दिया गया। इसके साथ ही पंजाब नए कृषि कानून निष्प्रभावी करने वाले देश का पहला राज्य बन गया है। ठीक, इस संबंध में पंजाब में विशेष सत्र के दूसरे तथा अंतिम दिन चार विधेयक सर्वसम्मति पारित किए गए हैं। विधेयकों में धान, गेहूं खरीद या बिक्री न्यूनतम समर्थक से कम पर न्यूनतम तीन वर्षों की जेल या जुर्माना का प्रावधान किया गया है। कौन सा राज्य? तो पंजाब राज्य है। ठीक, अगला क्वेश्चन पाते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। फ्रेंड अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है यार, और जो नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर बजा लेंगे। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं सिक्स, भारत के रक्षा मंत्रालय ने मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2020 में किस देश को शामिल करने की घोषणा की है? क्वेश्चन है, भारत के रक्षा मंत्रालय ने मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2020 में किस देश को शामिल करने की घोषणा की है? चीन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या जापान? कौन सा देश को शामिल करने की घोषणा की है? कौन सा? तो ऑस्ट्रेलिया को शामिल करने की घोषणा किया गया। यानी किसने? भारत के रक्षा मंत्रालय मालाबार नौसैनिक अभ्यास 2020 में ऑस्ट्रेलिया देश को। अब यहाँ है मालाबार नौसैनिक अभ्यास, ये कब हुआ था और इसके बारे में हम थोड़ा डीपली में पढ़ लेंगे। देख लीजिए क्या दिया हुआ है। 20 अक्टूबर 2020 को भारत के रक्षा मंत्रालय द्वारा इस वर्ष में मालाबार नौसैनिक अभ्यास में ऑस्ट्रेलिया को शामिल करने की घोषणा की गई है। इसके साथ ही क्वाड समूहों के देश कौन कौन है? भारत, जापान, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया नवंबर 2020 के अंत में साझा रूप से नौसैनिक अभ्यास में भाग लेंगे। इस संबंध में ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्रालय तथा रक्षा मंत्रालय द्वारा नौसैनिक अभ्यास का हिस्सा बनने पर भारत का आभार व्यक्त किया गया। अगला क्वेश्चन पाते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। केंद्रीय कैबिनेट ने देश के 30 लाख कर्मचारियों के लिए दिवाली बोनस के रूप में कितनी राशि भुगतान करने की मंजूरी प्रदान की है? केंद्रीय कैबिनेट ने देश के 30 लाख कर्मचारियों के लिए दिवाली बोनस के रूप में कितनी राशि भुगतान की मंजूरी प्रदान की है? कितनी राशि? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, यानी कि three seven three seven crore three thousand seven hundred thirty seven crore रुपया यानी कि भुगतान की है। अब इसके बारे में हम जान लेते हैं, थोड़ा पढ़ लेते हैं। 21 अक्टूबर 2020 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय केंद्रीय कैबिनेट की बैठक के दौरान 30 लाख कर्मचारियों के दिवाली बोनस के रूप में कुल सैंतीस सौ सैंतीस करोड़ रुपए के भुगतान की मंजूरी प्रदान की गई है। इस संबंध में पर्यावरण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर, पर्यावरण मंत्री कौन है? तो श्री प्रकाश जावड़ेकर है, ने जानकारी साझा की। उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार ने इन सभी कर्मचारियों को डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से उनके खाते में पैसा ट्रांसफर किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। आईपीएल के दो सौवां मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन से बन गए हैं? आईपीएल के दो सौवां मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी Chris Gayle, Rohit Sharma, David Warner या एम एस धोनी कौन से बन गए हैं? कौन से बन गए हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, M S Dhoni ji बन गए। एम एस धोनी आईपीएल के दो सौ मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। अगला क्वेश्चन पाते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। उन्नीस अक्टूबर 2020 को भारत द्वारा किसी एंटी टैंक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया, कहाँ किया गया है? जैस्मिन, अमोघा, सेंट या हेलिना, कहाँ किया गया है? कहाँ किया गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, सेंट में किया गया है। अगला क्वेश्चन पाते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। किस देश ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन ब्रिल लाइफ का मानव परीक्षण आरंभ करने की घोषणा की? इजराइल, श्रीलंका, ईरान या बांग्लादेश? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, इजराइल देश ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन ब्रिलाइफ का मानव परीक्षण आरंभ करने की घोषणा की। कौन? इजराइल देश ने। और हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देंगे और जो नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देंगे। ये पार्ट वन है और पार्ट टू, थ्री यानी कि 500 क्वेश्चन Current Affairs है और साथ साथ पीडीएफ भी आप डिस्क्रिप्शन से प्राप्त कर लेंगे, लिंक मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।